Hello everyone, welcome to all of you on the YouTube channel of Prince Civil Services. Guys, आज मैं आप लोगों के बीच में ancient India यानी कि प्राचीन भारत का एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर के आया हूं जिसका नाम है बौद्ध धर्म यानी कि Buddha रिलीजन। और इसका बच्चों मैंने पूरी एक सीरीज बनाई हुई है और इस सीरीज का ये पांचवा पार्ट है। और बच्चों सीरीज यानी कि टॉपिक को समझने का हमारा जो उद्देश्य है वो किससे पूरा होता है? एमसीक्यू यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के माध्यम से, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के माध्यम से मैं आपको पूरा का पूरा कंप्लीट टॉपिक समझाने का प्रयास करता हूं। तो इस टॉपिक को समझने के लिए आप पहले की जो चार सीरीज हैं वो भी आपको एक बार देखनी पड़ेगी, जिससे कि आपका बौद्ध धर्म का जो पूरा टॉपिक है कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन स्टार्ट करने से पहले एक, एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन कि बच्चों भारत का ये एकमात्र एक ऐसा इंस्टीट्यूट है, ऐसा कॉलेज है Prince College, जहां पर आपको कॉलेज के साथ साथ आपको IAS, RAS और अन्य सरकारी नौकरी की तैयारी भी कराई जाती है। बाकी की जानकारी के लिए आप sikar के इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। प्लस अन्य अपडेट रहने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल, आपका व्हाट्सएप ग्रुप, आपके सोशल मीडिया के अन्य फेसबुक, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, इन सभी प्लेटफॉर्म से आप जुड़ सकते हैं, जिससे कि आपको नई नई जानकारी भी मिलती रहे। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं अपना सेशन। तो आज के सेशन का सबसे पहला सवाल, निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में यूनानी शासक मिलिंद और नागसेन के मध्य संवाद है? ए वंशा महावस्तु, मिलिंद पहो, Buddha वंशा, थेरागाथा। यानी कि प्रश्न है कि बौद्ध धर्म का एक ग्रंथ है, उस ग्रंथ में यूनानी शासक मिलिंद और बौद्ध गुरु नागसेन के मध्य संवाद की चर्चा की गई, तो वो कौन सा ग्रंथ है? तो बच्चों उस ग्रंथ का नाम है मिलिंद पहो। ये जो ग्रंथ है इसमें बौद्ध गुरु नागसेन से यूनानी शासक मिलिंद के द्वारा कई प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं। उनके द्वारा जीवन मृत्यु से लेकर के जो भी एक जीवन की समस्याएं होती हैं, यह एक, एक मानसिक प्रश्न होता है किसी मानव के दिमाग में, वो सारे प्रश्न उनके द्वारा पूछे गए थे। ये किसकी शासक? मिलिंद से, जो कि यूनानी शासक है। तो किसमें मिलता है? ये मिलिंद पहो में मिलता है। और ये जो मिलिंद पहो जो ग्रंथ है बच्चों, ये बौद्ध धर्म का एक प्रमुख ग्रंथ माना जाता है।
तो चलिए बच्चों, इन ना मिलिंद पहो के साथ साथ आज हम लोग अन्य ग्रंथों की चर्चा करते हैं, जिससे कि आपको बौद्ध धर्म के जितने भी ग्रंथ हैं उनकी जानकारी प्राप्त हो। तो इस पिक्चर के माध्यम से देखने का प्रयास करेंगे कि बौद्ध साहित्य कौन कौन से इंपॉर्टेंट है। एक है Buddha वंशा। ये जो Buddha वंशा जो ग्रंथ है बच्चों, इसमें महात्मा Buddha का पूरा कंप्लीट इतिहास मिलता है। ये श्रीलंका का एक ग्रंथ है, इससे महात्मा Buddha के इतिहास के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त होती है। दूसरा है थेरागाथा थेरीगाथा। ये थेरागाथा थेरीगाथा ये वो ग्रंथ है बच्चों जिसमें जो बौद्ध संघ में जो बौद्ध भिक्षु होते थे उनके गीत है। यानी कि थेरागाथा में थेरागाथा में बौद्ध भिक्षुओं के गीत है, थेरी गाथा में बौद्ध भिक्षुओं के गीत पाए जाते हैं। मिलिंद पहो जो हमारा प्रश्न था ये पाली भाषा में लिखा गया है। इसमें भारतीय यूनानी शासक मिलिंद और बौद्ध भिक्षु नागसेन के मध्य संवाद है। एक ग्रंथ है महावस्तु, ये संस्कृत और प्राकृत भाषा में लिखित Buddha की पवित्र जीतनी, इससे मिलती कहां से मिलती है? महावस्तु से। तो ये कुछ प्रमुख ग्रंथ हैं जो कि बौद्ध धर्म से संबंधित है। और ध्यान रखिएगा, हमारा प्रश्न मिलिंद पहु से संबंधित था, लेकिन UPSC और ras के द्वारा और या अन्य सरकारी नौकरियों के द्वारा आपको इससे प्रश्न पूछे जा सकते हैं अन्य ग्रंथों से, जैसे कि Buddha वंशा, थेरागाथा, महावस्तु। ठीक है, यानी कि हमारे प्रश्न का उत्तर क्या था? मिलिंद पहु, लेकिन इस जानकारी से आपको अन्य जानकारी भी प्राप्त हो रही है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी महात्मा Buddha की मुद्रा शांति सुरक्षा को दर्शाती है? अभय मुद्रा, ज्ञान मुद्रा, वरद मुद्रा, धर्मचक्र मुद्रा। ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है बच्चों। सॉरी, ये क्या है? महात्मा Buddha की कुल मिलाकर के पांच मुद्राएं, यानी कि महात्मा Buddha जब आसन पर बैठे हुए उन्होंने कई प्रकार की मुद्राओं से अपने अपने भाव भंगिमा को प्रस्तुत करने का प्रयास किया है। उसमें से एक ये है कि महात्मा Buddha की एक मुद्रा है, यानी कि बैठने की मुद्रा है, जिससे पता चलता है शांति और सुरक्षा को, तो उसका उत्तर है अभय मुद्रा। अभय मुद्रा एक ऐसी मुद्रा है जो कि महात्मा Buddha की शांति और सुरक्षा को दर्शाती है। अब अब आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि सर ने तो सिर्फ एक ही मुद्रा की बात की है, और भी तो बहुत सी मुद्राएं हैं जिनसे महात्मा Buddha के द्वारा किसी ना किसी प्रकार का संदेश दिया जाता है। तो चलिए उन सभी मुद्राओं की बात कर लेते हैं।
पहला है धर्मचक्र मुद्रा। ये महात्मा Buddha की वह मुद्रा है जिससे उनके जीवन काल के उन लम्हों को प्रतिबिंबित करती है जब वे ज्ञान प्राप्ति के पश्चात सारनाथ के कुरुंग उपवन में पहली बार धार्मिक उपदेश दे रहे थे। मैंने आपको इससे लास्ट सीरीज में बताया भी था कि जब महात्मा Buddha को ज्ञान की प्राप्ति हुई और ज्ञान प्राप्ति के बाद उन्होंने सबसे पहले सारनाथ के कुरुंग उपवन में अपने जो पांच ब्राह्मण मित्र थे उनको उपदेश दिया था पाली भाषा में और उनको चार आर्य सत्यों के बारे में बताया था। तो ये जो मुद्रा है धर्मचक्र मुद्रा, ये उसी को दर्शाती है। दूसरी है भूमि स्पर्श मुद्रा। यह Buddha की भावभंगिमा बोध गया में उनके प्रबोधन की संकेतक है। यानी कि भूमि स्पर्श मुद्रा यह बताती है कि जब बोध गया में महात्मा Buddha को ज्ञान की यानी कि निर्वाण की प्राप्ति हुई थी, ये उसको दर्शाती है। कौन सी? भूमि स्पर्श मुद्रा। इसको हम लोग चित्र के माध्यम से भी देख सकते हैं। ये देखिए भूमि स्पर्श मुद्रा, इसमें देखिए महात्मा Buddha अपने हाथ से भूमि को स्पर्श करने का प्रयास करें, ये उनके निर्वाण को दर्शाती है। ये उनके धर्म चक्र को दिखाती है। ये उनकी अभय मुद्रा है, शांति और सुरक्षा के प्रतीक। ये ज्ञान की मुद्रा है, ये वरद मुद्रा है। अभी हम लोगों ने इन तीनों की बात की है, भूमि स्पर्श, धर्म चक्र और अभय मुद्रा। अब हम बात करते हैं आगे की तीन और। अभय मुद्रा हम लोग बात कर चुके हैं, शांति, सुरक्षा, दयालुता को। ज्ञान मुद्रा, ये अंगूठे से छूने का चक्र का निर्माण होना होता है तथा ये ज्ञान की मुद्रा ये वाला सीने पे प्रस्तुत करते हैं। ठीक है, ज्ञान मुद्रा। अगला है वरद मुद्रा। यह मुद्रा ऊर्जा की प्राप्ति के लिए पूर्णतः समर्पित होने के गुण का प्रतीक है। यानी कि वरद मुद्रा इसके द्वारा महात्मा Buddha ये बताने का प्रयास करते हैं कि ऊर्जा को प्राप्त करना है, ऊर्जा। तो ये किससे संकेतिक है? ये देखिए, ये वरद मुद्रा है। अभी तक यूपीएससी ने जो प्रश्न पूछा था वो प्रश्न पूछा था भूमि स्पर्श से। अब हो सकता है यूपीपीसीएस, ras या अन्य किसी एग्जाम में भूमि स्पर्श के साथ साथ किसी अन्य मुद्रा की वो चर्चा कर सकते हैं। क्लियर? यानी कि जितने भी मुद्राएं महात्मा Buddha की वो किसी ना किसी संदेश को देते हैं और यूपीएससी हो सकता है अगली बार किसी और मुद्रा की चर्चा कर ले। तो ध्यान रखिएगा इन पांचों को। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन किसके शासनकाल में हुआ था? बिंबिसार, अजातशत्रु, अशोक, कनिष्क। बहुत ही अच्छा प्रश्न है और UPSC RAS या अन्य एग्जाम में ही प्रश्न लगातार पूछा जाता रहता है बौद्ध संगीति के बारे में। ध्यान रखिएगा, कुल मिलाकर के चार बौद्ध संगीतियों का आयोजन किया गया है। बौद्ध संगीति का अर्थ है बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए बौद्ध गुरुओं का सम्मेलन। तो सबसे पहला जो बौद्ध संगीति आयोजन की आयोजित की गई थी वो अजातशत्रु के शासनकाल में, यानी कि 483 में जब महात्मा Buddha की मृत्यु हुई थी, उनकी मृत्यु के तुरंत बाद अजातशत्रु ये कौन है? ये है मगध के शासक। मगध के शासक अजातशत्रु के शासनकाल में प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया था। और इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? राजगृह में किया गया था। और राजगृह में कहाँ किया गया था? राजगृह में सप्तपर्णी गुफा में किया गया था। ओके, तो यानी कि हमारे प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? हमारे प्रश्न का उत्तर हो जाएगा मगध के शासक अजातशत्रु के शासनकाल में प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया था। और बौद्ध संगीति का आयोजन का उद्देश्य क्या होता है? उद्देश्य होता है बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार कैसे किया जाए, या महात्मा Buddha के जो उपदेश थे, नियम कानून थे, उनका संकलन कैसे किया जाए। तो चलिए एक काम करते हैं बच्चों, चारों की चारों बौद्ध संगीतियों का हम लोग अध्ययन कर लेते हैं, जिससे कि ये जो प्रश्न के साथ साथ अगर भविष्य में UPSC या RAS के द्वारा कभी आपके सामने जो प्रश्न आता है तो आप उसको सॉल्व करने की स्थिति में रहें। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं प्रथम बौद्ध संगीति की। आप ध्यान रखिएगा टोटल कितनी अंक संगीति है? चार। तो सबसे पहली संगीति का आयोजन कहाँ किया गया था? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में सप्तपर्णी गुफा पर। कहाँ पर? राजगृह में। राजगृह कहाँ पर है? बिहार में। और ध्यान रखिएगा राजगृह उस समय मगध के शासकों की राजधानी हुआ करती थी। और किसका शासनकाल है? अजातशत्रु का। और ये कब हुई थी? महात्मा Buddha की मृत्यु के तुरंत बाद इस संगीति का आयोजन किया गया था। इसके अध्यक्ष कौन थे? इसके अध्यक्ष का नाम था महाकश्यप। ध्यान रखिएगा, इसके अध्यक्ष का नाम क्या है? अध्यक्ष का नाम है महाकश्यप। दूसरा, इस बौद्ध संगीति में क्या किया गया था? तो इस बौद्ध संगीति में जो बौद्ध धर्म के प्रमुख ग्रंथ है त्रिपिटक, उसमें से दो, सुत्त पिटक और विनय पिटक, इन दोनों का संकलन किया गया था, लिखा गया था। किसके द्वारा? सुत्त पिटक का अध्ययन आनंद के द्वारा किया गया था संकलित, और विनय पिटक का संकलन उपाली के द्वारा किया गया था। यानी कि उनके दो प्रमुख जो शिष्य हैं, आनंद और दूसरे हैं उपाली। आनंद ने सुत्त का निर्माण किया है, उपाली ने विनय पिटक का निर्माण किया। और कल मैंने आपको बताया भी था लास्ट सेशन में कि विनय पिटक में महात्मा बुद्ध के बौद्ध संघ के जो भिक्षु होते थे उनके लिए नियम कानून यानी कि अनुशासन की टोकरी भी इसको कहा जाता है। और सुत्त पिटक में महात्मा बुद्ध के जो प्रवचन हैं उनको संवाद शैली में प्रस्तुत किया गया है। यानी कि प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन राजगृह, अजातशत्रु, अध्यक्ष महाकश्यप और यहाँ पर सुत्त पिटक और विनय पिटक को आनंद और उपाली के द्वारा संकलित किया गया था। ये इसका मेन पॉइंट है। अगला बात करते हैं द्वितीय बौद्ध संगीति। इसका आयोजन तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व यानी कि प्रथम बौद्ध संगीति के अगले 100 वर्षों के बाद तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में वैशाली के बालुकाराम विहार में इसका आयोजन किया गया था। उस समय मगध का शासक कालाशोक था, यानी कि जो मगध के शासक कालाशोक उसकी राजधानी क्या थी? वैशाली। तो वैशाली में इसका आयोजन किया गया था और शासक का नाम क्या है? कालाशोक। इसके अध्यक्ष कौन थे? अध्यक्ष का नाम था सर्वकामी। और इस बौद्ध संगीति में, द्वितीय बौद्ध संगीति में बौद्ध धर्म का विभाजन हुआ था स्थविर और महासंगिका में, यानी कि 100 साल के बाद बौद्ध धर्म के अंदर दो प्रकार की विचारधारा प्रस्तुत होने लगी। एक प्रकार की विचारधारा को स्थविर के द्वारा माना जाता था, दूसरी विचारधारा को महासंगिका के द्वारा माना जाता था। तो ये द्वितीय बौद्ध संगीति है। तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन 250 ईसा पूर्व में पाटलिपुत्र में आयोजन किया गया था और उस समय मगध का शासक अशोक है, जो कि प्रसिद्ध मौर्य शासक माना जाता है। यानी कि मौर्य शासक की राजधानी क्या है? पाटलिपुत्र। और इसी पाटलिपुत्र में तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया था। और तृतीय पाटलिपुत्र भी जो बौद्ध संगीति है उसका अध्यक्ष कौन है? उस अध्यक्ष का नाम है मोगलीपुत्र तिस्स। ध्यान रखिएगा, इस तृतीय बौद्ध संगीति का अध्यक्ष कौन है? मोगलीपुत्र तिस्स। वहीं इस बौद्ध संगीति का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट क्या है? इसमें जो त्रिपिटक का तीसरा पार्ट है अभिधम्म पिटक, उसका संकलन किया गया था। किसका संकलन किया गया? अभिधम्म पिटक का। और फाइनली, फाइनली त्रिपिटक में जो प्रथम बौद्ध संगीति के सुत्त और विनय पिटक थे उसके साथ साथ अभिधम्म पिटक, तीनों को मिलाकर के त्रिपिटक का संकलन पाली भाषा में किया गया। यानी कि इसका तीसरी में है और पहले में है सुत्त और विनय का, और इन तीनों को मिलाकर के नाम दिया गया त्रिपिटक। और किस भाषा में संकलित किया गया है? पाली भाषा में।
ठीक है, इसके साथ साथ इस बौद्ध संगीति की सबसे विशेष बात थी कि मौर्य शासक सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए विदेशों में राजदूत भेजे थे। और सबसे इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा, उसने अपने पुत्र और पुत्री महेंद्र और संघमित्रा को श्रीलंका भेजा था। कब भेजा था? तृतीय बौद्ध संगीति के बाद। तो ध्यान रखिएगा, पाटलिपुत्र में आयोजन है, शासक अशोक है, त्रिपिटक का संकलन किया गया पाली भाषा में, विदेशों में राजदूत भेजे गए थे बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए। ये तृतीय बौद्ध संगीति की खास बात है। अगला है चतुर्थ बौद्ध संगीति। इसका आयोजन पहली शताब्दी में कुंडलवन में। कहां पर यह कुंडलवन है? कश्मीर में। कहां पर है बच्चों? कश्मीर में। और इस समय शासक कौन है? इस समय कुषाण वंश का शासक है कनिष्क। और कहां पर आयोजित की गई है? कश्मीर में। और इसमें पहली बार ऐसा हुआ है कि किसी बौद्ध संगीति में दो व्यक्तियों को बनाया गया, अध्यक्ष बनाया गया था वसुमित्र को, उपाध्यक्ष बनाया गया था अश्वघोष को। अश्वघोष वही व्यक्ति हैं, वही विद्वान हैं जिन्होंने संस्कृत भाषा में Buddha चरित की, Buddha चरित का निर्माण किया था। और इस चतुर्थ बौद्ध संगीति की सबसे इंपॉर्टेंट बात जो कि आज तक आप देखते आ रहे हैं वो है कि बौद्ध धर्म का विभाजन हुआ था। वो विभाजन वैचारिक था, ये विभाजन पूर्णतः हुआ, यानी कि बौद्ध धर्म का हीनयान और महायान संप्रदाय में विभाजन हुआ था चतुर्थ बौद्ध संगीति में। और ये प्रश्न कई बार पूछा गया है कि बौद्ध धर्म का विभाजन निम्नलिखित में से किस बौद्ध संगीति में हुआ था, तो कौन सी हो जाएगी? चौथी या चतुर्थ बौद्ध संगीति में बौद्ध धर्म का महायान और हीनयान में विभाजन हुआ था। तो ये है चतुर्थ बौद्ध संगीति और चारों बौद्ध संगीति के बारे में। तो बच्चों, कैसा लगा आपको आज का सेशन? प्लीज कमेंट और शेयर करके बताइएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए ताकि आपके जो दोस्त हैं वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। चलिए बच्चों, थैंक यू सो मच। जल्दी ही मुलाकात होगी अगले सेशन में।